नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं नागपुर के विविध हलचल पर।
विकास की नागपुर शाखा ने हाल ही में Institute of Chartered Accountants of India ICAI के अध्यक्ष सीए निहार जम्बूसरिया के साथ एक संवादात्मक बैठक का आयोजन किया। सीए छात्रों को संबोधित करते हुए सीए निहार जम्बूसरिया अध्यक्ष आईसीआईए ने कहा कि सीए छात्रों के समग्र व्यक्तित्व विकास और पेशेवर मानसिकता में आर्टिकलशिप एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। ईमानदारी और समर्पण जीवन में अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की कुंजी है। जैसे स्वस्थ शरीर के लिए नियमित शारीरिक व्यायाम जरूरी है, वैसे ही हमारे दिमाग को भी पर्याप्त व्यायाम की आवश्यकता होती है। सीए जम्बूसरिया ने कहा कि केवल समस्याओं को हल करने, अध्ययन की किताबें पढ़ने या अवधारणाओं को याद रखने से दिमाग को आवश्यक व्यायाम नहीं मिलता है। उन्होंने छात्रों से अपील की कि यह व्यावहारिक प्रशिक्षण प्रक्रिया है जिसमें छात्र गतिशील व्यावहारिक परिदृश्यों में काम करते हैं और उस विशाल ज्ञान को लागू करना सीखते हैं जो सीए पाठ्यक्रम छात्रों को प्रदान करता है। उन्होंने छात्रों को सलाह दी कि अपने लेख के दौरान उन्हें किसी दिए गए कार्य को पूर्ण समर्पण के साथ पूरा करने का प्रयास करना चाहिए और विश्लेषणात्मक कौशल को सर्वोत्तम संभव तरीके से लागू करना चाहिए। शिवसेना एवं जिला दक्षता नियंत्रण समिति महाराष्ट्र शासन के सदस्य दीपक शर्मा के नेतृत्व में वाठोड़ा सदाशिवनगर एनआईटी ग्राउंड में शिवसेना प्रमुख स्वर्गीय बालासाहेब ठाकरे की पुण्यतिथि मनाई गई। सोसाइटी के अध्यक्ष लक्ष्मीकांत भंडारकर द्वारा फोटो पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर जयप्रकाश व्यास, वर्षा देवतले, खुशाली राम पालीवाल, कमलेश शर्मा, अतुल वैद्य, आसिफ शेख आदि उपस्थित थे। राजावीर मंदिर प्रांगण में जहां कचरे, मिट्टी, मलबे के ढेर लगे होने से सर्वत्र गंदगी का साम्राज्य था, पूर्व पार्षद प्रकाश तोतवानी के अथक प्रयासों से परिसर से न केवल कचरे, मिट्टी के ढेर हटाए गए, बल्कि परिसर की साफ सफाई कर समतल भी किया गया। अब शीघ्र ही यहाँ वृक्षारोपण कर पौधे लगाए जाएंगे। इस अवसर पर निरंकारी सत्संग मंडल के तुलसीदास करमचंदानी, पंकज वरदानी, समाजसेवी ओम प्रकाश वरदानी, नेवन जेठानी की उपस्थिति रही। दरबार सरकार ताजुल औलिया के सज्जादा नशीन हजरत सैयद यूसुफ इकबाल ताजी बाबा का यौम पैदाइश पर फातिया ख्वानी की गई। इत्तेफाकन यूसुफ बाबा की पैदाइश और सरकार गौसुल आजम दस्तगीर पीराने पीर की ग्यारहवीं शरीफ की आज ग्यारहवीं तारीख है। इस तारीख की अजमत और सिफत को ध्यान में रखते हुए सज्जादा नशीन हाउस ने बड़ी अकीदत और खुशियों के साथ यौम पैदाइश दिन मनाया तथा ग्यारहवीं शरीफ भी धूमधाम से मनाई गई। इसी क्रम में गरीबों, ज़रूरतमंदों, यतीमों, बेवाओं को यूसुफ बाबा के चाहने वालों ने अनाज कपड़े वितरित किए। लंगर भोजन व फातिहा में प्रमुख रूप से सैयद जरबीर ताजी, सैयद तालेफ ताजी, हज्जन सैयदा रूबीना ताजी सहित सैकड़ों की संख्या में लोग उपस्थित थे।
अखिल भारतीय पुलक मंच परिवार Nagpur अमर स्वरूप फाउंडेशन द्वारा सशस्त्र दूरक्षेत्र दरेकसा अंतर्गत दल्लाटोला, दरेकसा, सालेकसा जैसे दुर्गम क्षेत्र में पुलिस विभाग के सहयोग से आदिवासी समुदाय के लिए दीपोत्सव का उद्योगपति मनीष मेहता और अमर स्वरूप फाउंडेशन के विश्वस्त भुविश मेहता के मार्गदर्शन में आयोजन किया गया था। कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि पुलिस विभाग के उप महासंचालक संदीप पाटिल, गोंदिया के पुलिस अधीक्षक विश्व पानसरे के मार्गदर्शन में अपर पुलिस अधीक्षक अशोक बनकर, उप विभागीय पुलिस अधिकारी जालिंदर नालकुल, सालेकसा के थानेदार अरविंद राउत, विठ्ठल कलमकर, पुलिस उपनिरीक्षक सुनील जानकर, गांव की पुलिस पाटिल माधुरी पडौती, ग्राम पंचायत सदस्य सवलती मडावी, सशस्त्र दूरक्षेत्र दरेकसा के थाना प्रभारी अधिकारी उपनिरीक्षक विष्णु होले, पुलिस उपनिरीक्षक एस आर इंगोले उपस्थित थे। कार्यक्रम में आदिवासी समुदाय की 300 से ज़्यादा महिलाओं को नई साड़ियाँ, नए कपड़े, कंबल, बच्चों को कपड़े और मिठाइयाँ, स्कूली बच्चों को शैक्षणिक साहित्य, बिस्किट का वितरण किया गया। लोगों को यह भेंट वस्तु प्राप्त करके उन्हें अत्यंत खुशी हो रही थी। साथ ही में बच्चों के साथ बालक दिन भी मनाया गया। बच्चों ने अच्छी प्रस्तुति दी, जिसके कारण कार्यक्रम में एक उत्साह भर गया। कार्यक्रम में पुलिस अधिकारी, कर्मचारियों का सहयोग प्रशंसनीय था। 103 वर्ष पूर्ण होने पर श्री साई समाधि उत्सव समिति की ओर से समिति संस्थापक अध्यक्ष दिनेश पापा यादव के संयोजन में स्वर्गीय संतोष विश्वकर्मा व शशिकला विश्वकर्मा की स्मृति में साई बाबा महोत्सव का आयोजन किया गया। साई जागरण में प्रमुखता से केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक प्रवीण दटके, विकास ठाकरे, करणी सेना के पंजू तोतवानी, पुलिस निरीक्षक भरत क्षीरसागर, दीपक पटेल, पंकज सिंह राजपूत, संजय बालपांडे, रमेश पुणेकर, सरला नायक, हर्षा साबले, श्रीराम बहोरिया, बृजलाल भावरिया की मौजूदगी रही। साई महिमा की सुंदर भेंट साई भक्ति गीत गायक साई हरिहर गुल्लाने ने प्रस्तुति की। समस्त वातावरण ओम साई राम के जयकारों से गूंज उठा। कार्यक्रम उपरांत भक्तों में प्रसाद के रूप में झुनका भाकर का वितरण किया गया। इस अवसर पर अध्यक्ष दिनेश यादव ने कहा कि साई भक्तों के लिए 16 दिसंबर से चार धाम की निशुल्क यात्रा का आयोजन किया गया है। अधिक जानकारी आयोजकों से संपर्क करके प्राप्त की जा सकती है। सभी अतिथियों ने आयोजन की सराहना करते हुए शुभकामनाएं दी। हिंदू हृदय सम्राट बालासाहेब ठाकरे के स्मृति दिवस पर Nagpur शिवसेना उपजिला प्रमुख नगरसेवक ज्ञानेश्वर नाना झोड़े एवं प्रभाग 22 के पूर्व पदाधिकारी एवं शिवसैनिकों ने विविध प्रकार के कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। जनसंपर्क कार्यालय में मंडल के सेवानिवृत्त अधिकारी बंसराज बांगड़कर, रूपचंद झाड़े, महेंद्र अड़किने की प्रमुख उपस्थिति में बाला साहेब के प्रतिमा पर माल्यार्पण करके अभिवादन किया गया। लकड़गंज पुलिस स्टेशन में पुलिस निरीक्षक पराग पोटे ने फोटो पर माल्यार्पण करके अभिवादन किया। डॉक्टर दलवी स्मारक में डॉक्टर रवि कोमजवार ने बाला साहेब के फोटो पर माल्यार्पण करके महिला पेशेंट को फलाहार दिया। इस अवसर पर महेंद्र आड़की ने प्रभाग प्रमुख गोपाल नेउलकर, राजेश घिवदनोडे, राजेश झाड़े, गणेश नेउलकर, प्रमोद मुले, प्रवीण शिलारे, विक्रांत झाड़े, ईशान लांजेवार, सारंग अड़सड़, राजू बदले, राजू भोयर, राजेंद्र क्षीरसागर, असलम शेख, अरविंद बदले, मोहन शाहू, सुनील भाऊ ढेंगरे, भोजराज ठाकरे, आलोक भगत, भूषण वंजारी, किशोर कारले, महेश चमचा, राजू लाखे, अतुल ढोबले, माणिक टाले, रमेश मोरे, शैलेश गावंडे, सूरज चाचड़ा, हर्षद कावरे, किशोर गावरीकर, राहुल टोंगसे, अभिषेक गणेशकर, शुभम कालबांडे, अमोल सरातकर, गिरीश पोरेद्दीवार, उमेश निखारे, राहुल धांडे, दीपक देवीकर, प्रशांत मोहाडीकर, प्रशांत हारोडे, दीपक फुलवानी, परेश खंडाईत, मंगेश झोडे, गौरव हटवार, तुषार ठवरे आदि शिवसैनिक उपस्थित थे। सेवन स्टार शारदा उत्सव मंडल तेलीपुरा समाज भवन में शारदा उत्सव कार्यक्रम आयोजित किया गया था। भव्य महाप्रसाद का कार्यक्रम भी आयोजित किया गया। सामूहिक तुलसी विवाह कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस अवसर पर समाजसेवी विनोद इंगोले और परिसर के नागरिकों की बड़ी संख्या में उपस्थिति में कार्यक्रम संपन्न हुआ। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में जनजातीय गौरव सप्ताह के अंतर्गत आयोजित विशेष व्याख्यान में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली के इतिहास अध्ययन केंद्र के प्रोफेसर उमेश कुमार कदम ने कहा कि हमें भारत के इतिहास को भारतीय परिप्रेक्ष्य में देखने की आवश्यकता है। हमारी संस्कृति, संस्कार और परंपरा में भारतीयता है। बिरसा मुंडा क्रांति के मसीहा है। प्रोफेसर उमेश कुमार कदम बुधवार को बिरसा मुंडा की जयंती के अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। विश्वविद्यालय के गालिब सभागार में आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल ने की। प्रोफेसर कदम ने बिरसा मुंडा के जीवन संघर्ष पर प्रकाश डालते हुए कहा कि बिरसा मुंडा ने जीवन भर जनजातीय समाज के लिए संघर्ष किया, इसलिए उन्हें भगवान का दर्जा दिया जाता है। उनके संबंध में लिखे गए इतिहास को पुनः देखने की जरूरत है। प्रोफेसर कदम ने मध्ययुगीन काल के विश्वविद्यालयों और भारत में भक्ति आंदोलन के प्रभाव की चर्चा अपने सारगर्भित वक्तव्य में की। अपने अध्यक्षीय वक्तव्य में प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल ने कहा कि प्रोफेसर कदम ने भारतीय इतिहास को देखने की एक सम्यक दृष्टि प्रस्तावित की है। उन्होंने प्रोफेसर कदम की इस स्थापनाओं से अपनी सहमति प्रकट की। त्रिपुरा में अक्टूबर महीने में हुई घटना को लेकर महाराष्ट्र में हुई हिंसा को लेकर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी सुप्रीमो ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। दो दिवसीय Nagpur दौरे पर पहुंचे पवार ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा, त्रिपुरा मुद्दे पर महाराष्ट्र में देखी गई प्रतिक्रिया, जिस दौरान कुछ लोगों ने कानून अपने हाथ में लिया, वह सही नहीं था। एनसीपी नेता ने कहा, इसका विरोध करने के लिए कुछ लोग सड़कों पर उतर आए, यह भी ठीक नहीं था। राजनीतिक दलों की ओर से ऐसी चीजों का समर्थन करना गलत है। ज्ञात हो कि त्रिपुरा में हुई कथित झूठी खबर को लेकर महाराष्ट्र में मुस्लिम संगठनों ने बंद बुलाया था। इस बंद के दौरान नांदेड़, नासिक के मालेगांव और अमरावती में जमकर हिंसा हुई थी। प्रदर्शनकारियों ने इस दौरान जमकर तोड़फोड़ की थी।
इस हिंसा में करीब पंद्रह पुलिस वाले सहित पचास से ज़्यादा लोग घायल हुए थे। वहीं बीस से ज़्यादा दुकानों और कई गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया था। मुस्लिम संगठनों द्वारा बुलाए इस बंद में हुई हिंसा के विरोध में भारतीय जनता पार्टी ने अमरावती बंद बुलाया था। जो भी हुआ अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण और अनुचित था, पवार ने कहा। विदर्भ दौरे पर Nagpur पहुंचे राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री तथा सांसद शरद पवार ने एक कार्यक्रम के बाद पत्रकारों से हुए संवाद में कहा कि महानगर पालिका चुनाव में वर्तमान में गठबंधन किए हुए दल एकजुट हुए तो ठीक ही होगा, अन्यथा हम अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। शरद पवार की यह प्रतिक्रिया उस समय आई जब उनसे पूछा गया कि क्या Nagpur महानगर पालिका चुनाव गठबंधन बनाकर लड़ा जाएगा। इस प्रश्न के उत्तर में शरद पवार ने उपरोक्त प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस और शिवसेना को भविष्य का संकेत भी दे दिया। एसटी कर्मचारियों की हड़ताल के संबंध में शरद पवार ने आह्वान किया कि एसटी कर्मचारी अपनी हड़ताल वापस ले। यह हड़ताल अधिक लंबी नहीं चलनी चाहिए। सरकार को एसटी कर्मचारियों की कुछ समस्याएं एवं प्रश्न हल करने होंगे। साथ ही यह भी कहा कि एसटी महामंडल का विलगीकरण संभव नहीं है। राज्य के मंत्री नवाब मलिक और प्रतिपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस के बीच लगातार चल रहे आरोप प्रत्यारोपों के संबंध में पूछे गए सवाल पर पवार ने कहा कि नवाब मलिक के अंडरवर्ल्ड के साथ संबंध होने के सबूत अभी तक मुझ तक नहीं पहुंचे हैं। अपने चार दिवसीय विदर्भ दौरे के पहले दिन Nagpur में राकांपा प्रमुख शरद पवार ने सात वचन लॉन में आयोजित कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करते हुए राज्य के भाजपा नेताओं पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि प्रदेश में जब से शिवसेना, राकांपा और कांग्रेस की सरकार बनी है, तब से इस सरकार को गिराने के प्रयास किए जा रहे हैं। राज्य स्तर पर जोर नहीं लगा पा रहे हैं तो वे केंद्र का साथ ले रहे हैं। राज्य सरकार को अस्थिर करने के लिए केंद्र सरकार की ताकत का दुरुपयोग किया जा रहा है। महाविकास आघाड़ी सरकार और राज्य के नेताओं और उनके सगे संबंधियों को किसी न किसी तरीके से परेशान किया जा रहा है। पवार ने आगे कहा कि संजय राउत की पत्नी को ईडी की नोटिस दी गई। अजित पवार की बहन के घर छापेमारी की गई। अजित के घर आयकर विभाग के लोग पाँच दिन तक डटे रहे। अनिल देशमुख को जेल में डाल दिया गया। पवार ने कहा कि जनता इन सभी करतूतों का जरूर हिसाब लेगी। राकांपा के वरिष्ठ नेता प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि Nagpur में दो सीटों पर हमारी पार्टी चुनाव लड़ेगी। पृथक विदर्भ के मुद्दे को लेकर आक्रामक रुख अपनाते हुए विदर्भवादी आंदोलन की धुरा संभालने वाले विदर्भ राज्य आंदोलन समिति के मुख्य संयोजक राम नेवले का मंगलवार की रात को हृदयाघात से निधन हो गया। मंगलवार को ही उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर पृथक विदर्भ राज्य की मांग को बुलंद करने के लिए चुनाव लड़ने का इरादा व्यक्त करते हुए जय विदर्भ पार्टी की स्थापना का ऐलान किया था। चौहत्तर वर्षीय राम नेवले ने विदर्भ सहित अनेक समस्याओं को लेकर उग्र आंदोलन किए थे। उनका अंतिम संस्कार बुधवार को मानेवाड़ा घाट पर किया गया। राम नेवले मूलतः Nagpur जिले की नरखेड़ तहसील के निवासी थे। वहाँ उनका कृषि सेवा केंद्र था। अपने जीवन के शुरुआती दौर में वे शरद जोशी की शेतकरी संगठना के संपर्क में आए थे। इस संगठन के Nagpur जिलाध्यक्ष के बतौर उन्होंने कार्य शुरू किया था।
आरंभिक काल में शेतकरी संगठना के गिनती के प्रभावशाली लोगों में गिने जाने वाले नेवले ने कालांतर में शेतकरी संगठना का दामन छोड़ दिया था। इस बात का सारा जीवन उन्होंने पृथक विदर्भ के लिए झोंक दिया था। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत समेत कई गणमान्य व्यक्तियों ने उनकी मौत पर शोक जताया है। श्रम शक्ति भवन नई दिल्ली में आयोजित एक उच्च स्तरीय समारोह में कर्मचारी हित में एक वृहद स्तरीय विकास कार्यक्रम को हरी झंडी मिली। मॉइल श्रमिकों के वेतन संशोधन हेतु मॉइल प्रबंधन और मान्यता प्राप्त कर्मचारी संघ के प्रतिनिधियों के बीच भारत सरकार के मुख्य श्रम आयुक्त की उपस्थिति में एक विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। यह वेतन संशोधन 10 साल की अवधि के लिए है, जो वर्ष 2017 से 2027 तक लागू होने से कंपनी के करीब 6000 कर्मचारियों को लाभान्वित करता है। यह प्रबंधन और मॉइल के मान्यता प्राप्त यूनियन यानी मॉइल कामगार संगठन एमकेएस के बीच हुए एक समझौता ज्ञापन एमओयू पर आधारित है। इस प्रस्ताव में 20 प्रतिशत का फिटमेंट लाभ और 20 प्रतिशत की ही दर से अनुलाभ भत्ते शामिल है। कंपनी द्वारा मूल वेतन का 12 प्रतिशत की दर से एक अंतरिम राहत और डीए दिया गया, जो 20 मई 2019 से लागू किया गया था। कंपनी एक बार में बकाया राशि का भुगतान करेगी, जिससे लगभग 218 करोड़ रुपए का वित्तीय प्रभाव पड़ेगा, जो 1 अगस्त 2017 से 30 सितंबर 2021 तक की अवधि के लिए लागू होगा। आचार्य श्री विद्यासागर जी अहिंसा वाटिका ऑक्सीजन जोन इतवारी Nagpur में महिला परिषद ने श्री दिगंबर जैन परिवार मंदिर ट्रस्ट के अंतर्गत बाल दिवस के उपलक्ष्य में बाल आनंद मेले का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन नगर एवं समाज के विशेष सहयोगी additional commissioner officer SGST Nagpur Vinod Meena द्वारा किया गया। प्रमुख उपस्थिति में विधायक कृष्णा खोपड़े, मनपा Nagpur के स्वास्थ्य समिति सभापति संजय महाजन, जैन सेवा मंडल के पूर्व अध्यक्ष सतीश पेंढारी जैन, डॉक्टर संतोष मोदी थे। बाल मेले में बच्चों के द्वारा सुंदर नृत्य एवं हाउजी गेम की प्रस्तुति की गई। बाल मेले में शामिल समाज के सभी प्रमुख आमंत्रित अतिथियों का सम्मान महिला परिषद एवं अहिंसा वाटिका के पदाधिकारियों द्वारा किया गया। प्रमुख अतिथि मीना एवं विधायक कृष्णा खोपड़े ने बालक दिन की बच्चों को शुभकामना दी तथा महिला परिषद के सदस्यों का आयोजन के लिए भूरी भूरी प्रशंसा की। संचालन महिला परिषद की अध्यक्षा अनामिका मोदी ने तथा आभार प्रीति जैन एवं अहिंसा वाटिका की टीम ने माना। कार्यक्रम को सफल बनाने में सर्वश्री दीपक जैन, अरुण जैन, संजय नेताजी, रुपेश जैन, अरविंद जैन, प्रशांत मानेकर जैन, विशाल जैन, प्रज्ञा मोदी, सपना, अर्चना, सारिका आदि ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। Lieutenant general H S Kahlon M S G O C Maharashtra Gujarat और गोवा क्षेत्र ने Nagpur, कामठी और पुलगांव में सेना प्रतिष्ठान के अपने दो दिवसीय दौरे पर जनरल ऑफिसर कमांडिंग उत्तर महाराष्ट्र और गुजरात सब एरिया द्वारा सक्रिय भूमिका के बारे में जानकारी दी गई।
कोविड महामारी के समय में आपदा राहत और पूर्व सैनिकों के कल्याण में मानवीय सहायता जनरल ऑफिसर कमांडिंग ने उपक्षेत्र की तैयारियों और प्रयासों की सराहना की और बाढ़ और आग की घटनाओं के दौरान कोविड के चरम संकट और आपदा राहत के दौरान नागरिक प्रशासन को समर्थन दिया। जनरल अफसर कमांडिंग ने AOC in C air marshal Shashikar Chaudhary, AVSM, VSM, air maintenance command के साथ बातचीत की। बाद में जनरल ऑफिसर कमांडिंग ने स्थानीय मुख्यालय Kamthi guard regimental centre, Kamthi सेना अस्पताल और अन्य सैन्य इकाइयों का दौरा किया, जहां उन्हें महामारी के दौरान प्रशिक्षण के निर्बाध संचालन को सुनिश्चित करने के लिए इस प्रकार बल संरक्षण और परिचालन तत्परता सुनिश्चित करने के लिए सभी कोविड प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए भर्ती प्रशिक्षण और प्रशासन की पहल दिखाई गई। जनरल ऑफिसर कमांडिंग ने प्रशिक्षण कर्मचारियों के साथ बातचीत की और सभी रैंकों को उत्कृष्टता की दिशा में प्रयास जारी रखने का आह्वान किया। गुंठेवारी अंतर्गत अनधिकृत लेआउट में प्लॉट के नियमितीकरण के लिए हाल ही में राज्य सरकार ने शुल्क वृद्धि की है। राज्य सरकार की ओर से जारी किए गए जीआर के खिलाफ भाजपा ने मोर्चा निकाला। मोर्चा में भाजपा के तमाम नेताओं की ओर से सरकार के खिलाफ रोष जताया गया। अब पूर्व Nagpur के विधायक कृष्णा खोपड़े ने जीआर रद्द करने की मांग कर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और नगर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे को पत्र भेजा। पत्र में उन्होंने कहा कि 18 अक्टूबर 2021 को विकास शुल्क और प्रशमन शुल्क के लिए नगर विकास विभाग ने जीआर जारी किया है, जिसके अनुसार वर्तमान दरों में तीन गुना वृद्धि व अतिरिक्त निर्माण के लिए अलग से शुल्क लगने की जानकारी उजागर की गई है। सामाजिक, धार्मिक, शैक्षणिक एवं मानव सेवा के लिए अग्रणी संस्था सर्व मानव सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा का जन्मदिन अलग तरीके से कार्यकर्ताओं ने मनाया, जिसमें कोटेचा ने सभी को पूर्व में ही सूचित कर दिया था कि कोई भी जन्मदिन के अवसर पर बुके न लाए, उसकी जगह नोटबुक जितनी आपकी शक्ति हो उतने लाए और यह जमा होने वाले सभी नोटबुक को मनपा के स्कूलों में या गरीब बस्तियों में बांटे जाएंगे। आश्चर्य की बात यह है कि दिन भर में करीब बारह हजार रुपये की नोटबुक एकत्रित की गई, जो जल्द ही मनपा के स्कूलों में वितरित की जाएगी। कार्यक्रम में प्रमुखता से उपमहापौर मनीषा धावड़े, नगर सेविका दिव्या धुर्डे, पूर्व Nagpur भाजपा के अध्यक्ष संजय अवचट, करणी सेना के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पंकज सिंह, पुलिस मित्र समिति के उपाध्यक्ष रजनी भोसले, भाजयुमो पूर्व Nagpur अध्यक्ष सनी राउत, पूर्व नगर सेवक महेंद्र राउत, हितेश जोशी, जैन समाज के वरिष्ठ सतीश पेंढारी, प्रशांत मानकर उपस्थित थे। उपमहापौर ने इस प्रकार जन्मदिन मनाने पर सुभाष कोटेचा की एवं कार्यकर्ताओं की प्रशंसा की। कार्यक्रम को सफल बनाने में अध्यक्ष केतन सेठिया, सचिव गणेश रेड्डी, विजय खंडारे, प्रीतम बोकड़े, मनोज पालीवाल ने अथक प्रयास किए।
श्री Nagpur गुजराती ब्रह्म समाज द्वारा फुल बॉडी चेकअप कैंप का आयोजन उमी पंडित चैरिटेबल ट्रस्ट एवं अपोलो क्लिनिक के सहयोग से कैंप का शुभारंभ किया गया। इस फुल बॉडी चेकअप कैंप का आयोजन 15 दिसंबर 2021 तक समाज के सदस्यों के लिए आयोजित किया गया है। इसका उद्घाटन दमयंती बेन रजनीकांत पंडित द्वारा किया गया, जिसमें समाज के पदाधिकारी और समाज बांधव उपस्थित थे। समाज के 250 सदस्यों ने अपना नाम फुल बॉडी चेकअप के लिए रजिस्टर किया है। इस फुल बॉडी चेकअप कैंप में सुश्री रक्षाबेन मेहता और अमिताबेन मेहता का भी भरपूर योगदान मिला है। समाज के प्रमुख संजय ठाकर ने दमयंती बेन पंडित, रक्षाबेन मेहता और अमिताबेन मेहता का आभार व्यक्त किया। इस कार्यक्रम में समाज के ट्रस्टी मंडल के सदस्य योगेश जोशी, मानद मंत्री चेतन जोशी, अशोक झा, संयोजक केयूर व्यास, डॉक्टर राजेश भाई दवे, मनीष जोशी, मनोज भाई याग्निक, महिला मंडल उपाध्यक्ष बोलगाबेन ठाकर, सचिव गीताबेन शुक्ला, युवा मंडल के अध्यक्ष जय जोशी आदि समाज बांधव उपस्थित थे। इस अवसर पर समाज प्रमुख संजय चंद्रकांत ठाकर ने आरोग्य धन संपदा का महत्व समझाते हुए समाज बांधवों से इस कैंप का लाभ लेने का आह्वान किया। भारत सरकार द्वारा पंजीकृत व NITI Aayog, Ministry of Social Justice and Empowerment Digital India, Atmanirbhar Bharat द्वारा प्रमाणित एंटी हैरेसमेंट फाउंडेशन द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर भव्य पुरस्कार भारत भूषण 2021 का आयोजन मध्य प्रदेश भोपाल में किया गया। इसमें जूरी पैनल द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर साहित्य, लेखन, खेलकूद, समाज सेवा, मेडिकल आदि में उत्कृष्ट कार्य करने वालों का चयन किया गया। महाराष्ट्र Nagpur से लेखक, चिंतक, समाज सुधारक, वरिष्ठ समाजसेवी शरद गोपीदास बागड़ी को भारत भूषण 2021 से सम्मानित कर प्रशस्ति पत्र मोमेंटो प्रदान किया गया। शरद बागड़ी तीन अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं World Constitution and Parliament Association, USA आदि के सदस्य है। व Global Achievers magazine, Forbes magazine, News 47 media, T chart आदि अनेकों संस्थाओं द्वारा 100 इंस्पायरिंग इंडियन सूची में शरद बागड़ी का नाम नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी, पद्मश्री विजेताओं, फील्ड एयर मार्शल आदि के साथ शामिल किया गया है। शरद बागड़ी को पाँच अंतर्राष्ट्रीय, उनतीस राष्ट्रीय पुरस्कार के साथ 219 व्यावसायिक, सामाजिक, राजनीतिक संस्थाओं, अनेक प्रदेशों के राज्यपाल, मुख्यमंत्रियों व केंद्रीय मंत्रियों द्वारा भी सम्मानित किया गया है। शरद बागड़ी ने पुरस्कार के लिए अपने स्वर्गीय पिता गोपाल दास व मम्मी स्वर्गीय केशरदेव बागड़ी व परिवार, मित्रों, शुभचिंतकों का आभार माना।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।